नमस्कार, दिनांक 20 मई 2023। कार्डधारक दिव्यांगजनों को ही मिलेगी पेंशन। रेशन कार्ड धारक गरीब दिव्यांगजन को ही अब पेंशन मिलेगी। कार्ड न होने की दशा में पेंशन बंद हो जाएगी। दिव्यांगजन सशक्तिकरण निदेशक की ओर से प्रदेश के सभी दिव्यांगजन सशक्तिकरण अधिकारियों को राशन कार्ड बनवाने के निर्देश दिए गए हैं। दरअसल ग्रामीण क्षेत्र में दो लाख और शहरी क्षेत्र में तीन लाख सालाना आय वालों की ही अंत्योदय अन्न योजना व पात्र गृहस्थी रेशन कार्ड जारी किए जाते हैं। जिन लोगों के पास मोटरसाइकिल, ट्रैक्टर समेत कई चार पहियों वाहन आदि की सुविधा होती है, उन्हें गरीब लेखा से ऊपर मानते हुए रेशन कार्ड की सुविधा नहीं दी जाती है। अब शासन ने दिव्यांगजन को पेंशन के लिए रेशन कार्ड अनिवार्य अनिवार्य कर दिया है। जो दिव्यांग पोर्टल पर आधार कार्ड के साथ रेशन कार्ड नहीं लिंक करेंगे, उन्हें पेंशन से वंचित होना पड़ेगा। घट जाएंगी पेंशनधारकों की संख्या। आधार कार्ड लिंक होने के पूर्व जनपद में बाईस हज़ार दो सौ बहत्तर दिव्यांगजन पेंशन धारक थे। आधार कार्ड अनिवार्य होने पर दो हज़ार छः सौ बत्तीस दिव्यांगजन पेंशन से वंचित हो गए। अब रेशन कार्ड अनिवार्य होने पर पेंशन धारकों की संख्या घट जाएंगी, क्योंकि अधिकांश दिव्यांगजन ऐसे हैं जिनकी आय ग्रामीण क्षेत्र में दो लाख तथा शहरी क्षेत्र में तीन लाख से अधिक है। धन्यवाद। नमस्कार, दिनांक 20 मई 2023। विकलांगों में बेरोजगारी। देश में बेरोजगारी की समस्या से सभी परिचित है। यह विकलांगों में और भी ज़्यादा है। विकलांगों के साथ परेशानी यह है कि वे काम करना चाहते हैं, पर समाज की ऐसी मानसिकता है कि लोग विकलांगों को काम देने में हमेशा हिचकिचाते हैं। इससे बेरोजगारी की कठिनाई और बढ़ जाती है। सरकार को विकलांगों को रोजगार देने की विशेष पहल करनी चाहिए। साथ ही समाज को भी अपना नज़रिया बदलना होगा। सौरभ कुमार, पटना। धन्यवाद। नमस्कार, दिनांक 20 मई 2023। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा एक शब्द के परिवर्तन से मिला दिव्यांग जनों को सम्मान। कर्नल राज्यवर्धन। जयपुर। भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता और जयपुर ग्रामीण संसद कर्नल राज्यवर्धन राठौड़ द्वारा जयपुर ग्रामीण लोकसभा के क्षेत्र में चार दिवसीय कार्यक्रम के अंदर अंतर्गत गुरुवार को एक सौ तिहत्तर दिव्यांगजनों को निःशुल्क सहायक अंग उपकरण वितरित किए गए। कर्नल राज्यवर्धन ने पंचायत समिति पावटा में विराटनगर, शाहपुरा, कोटपुतली और पावटा पंचायत समिति के दिव्यांगजनों एवं बीपीएल वरिष्ठ नागरिक को पंद्रह मोटर राइड्स, ट्राई साइकिल सासठ ट्राई साइकिल, पचपन व्हील चेयर, पाँच M I M S I E D kit, छिहत्तर बैसाखी, उनतीस छड़ी, तीन रोलेटर, दो संज्ञम केन, एक स्मार्टफोन, छः सीपी चेयर, बाईस कान की मशीन और बारह कृत्रिम अंग बांटे। इस अवसर पूरे विधायक फूलचंद्र बिंडा, भाजपा नेता गणपत वर्मा, मुकेश गोयल, कुलदीप रानडा, रवा कुमार रवा रत्ना कुमारी, पावटा पूजा पावटा प्रधान पूजा चौधरी, पावटा पालिका चेयरमैन निर्मल पंसारी, जगन चौधरी, सरपंच सहित अनेक भाजपा पदाधिकारी, कार्यकर्ते और सैकड़ों की तादाद में ग्रामीण जनता उपस्थित रही। कर्नल राज्यवर्धन ने उपस्थित जनसमूह को संबोधित करते हुए कहा 2014 से पहले दिव्यांग अपने असहायक समझते थे और समाज द्वारा उन्हें उस शब्द से संबोधित किया जाता था, उससे वो स्वयं को अपमानित महसूस करते थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मोदी जी ने दिव्यांगों की पीड़ा को समझते हुए 27 सितंबर 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने रेडियो कार्यक्रम मन की बात में कहा था कि जो विकलांगजन हैं, उनमें कोई एक ऐसी विशेषता होती है जो उन्हें अन्य लोगों से भिन्न बनाती है। यह विशेषता शारीरिक बल का तीक्ष्ण बुद्धि हो सकती है, इसलिए उनकी कमी को उजागर ना करते हुए उनकी इस विशेषता पर बल दिया जाना चाहिए, इसलिए उन्हें दिव्यांग कहना उचित नहीं नहीं होगा। देश ने इसे संघर्ष स्वीकार किया था। मोदी जी ने एक शब्द के बदलाव से दिव्यांगजन को सम्मान देने का काम किया। धन्यवाद। नमस्कार, दिनांक 20 मई 2023 मदर डे। पति के मौत के बाद पताशे ने नहीं तोड़ा साहस। दिव्यांग बड़े बेटे को बनाया सहायक प्रोफेसर व छोटे को फौज में कराया भर्ती। जींद। हौसले और संघर्ष के दम पर धुआ गांव की महिला पताशो देवी ने अपने दो संतानों को भविष्य संवार दिया। वर्ष दो हज़ार उन्नीस सौ अट्ठानवे में सड़क दुर्घटना में पति की मौत होने के बाद भी उन्होंने जिंदगी से हार नहीं मानी। दोनों बेटों को सफल करने के लिए पति वाली जिम्मेदारी संभाल ली। उस उसने घर की जिम्मेदारी के साथ खेती बाड़ी में मेहनत करनी शुरू कर दी। खेती बाड़ी से खर्च निकालकर दोनों बेटों की पढ़ाई पूरी कर, कर पूरी करवाई। माँ की बदौलत ही दिव्यांग बड़ा बेटा सुनील असिस्टेंट प्रोफेसर और छोटा बेटा अनिल फौज में भर्ती होकर देश की सेवा कर रहा है। पिता की मौत के वक्त बड़े बेटे की उम्र आठ साल आठ साल व छोटे की पाँच वर्ष थी। पति पताशे ने बताया कि उसके पति सूरज भान खेती बाड़ी कर घर का गुजारा कर चला रहे थे। उनका अपने दोनों बेटों को पढ़ा लिखा कर सरकारी विभाग में अच्छे पद पर नौकरी दिलवाने का सपना था, लेकिन वह उस सपने का पूरा नहीं कर पाए। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में सड़क दुर्घटना में उसके पति की रीढ़ की हड्डी टूट गई। एक महीने बाद उपचार दौरान उसकी मौत हो गई। पति के मौत के बाद उस पर दुख का पहाड़ टूट गया और उस, उसे पति के जाने का गहरा सदमा लग गया। वह मानसिक रूप से परेशान रहने लगी। उसके बच्चे के पालन पोषण का गुजारा चलाना मुश्किल हो गया था। किसी तरह उसने आप का, उसने अपने आप का संभाला और पति के सपनों को पूरा किया। धन्यवाद।